नवजोद सिंग सिद्धू ने शेयर की अपनी पतनी की हेल्थ अपडेट आपको बता दी पूर्फ क्रिकेटर नवजोद सिंग सिद्धू की पतनी नवजोद कॉल कैंसर से लड़ रही है गुरुवार को हरियाणा के होस्पीटल में उनका ओपरेशन हुआ खुद नवजोद सिंग सिद्धू ने सोशल मीडिया पर फोटोज को शेयर करके अपनी पतनी की हेल्थ अपडेट फैंस को दी है सोशल मीडिया पर उन्होंने दो फोटो को शेयर किया है जिसमें उनकी पतनी नवजोद कॉल जोस पीती हुई दिखाई दी है साथी उनके सिद पतनी का ये ओपरेशन साड़े तीन घंटे तक चला उन्होंने आगे अपनी पतनी की तारीफ करते हुए कहा कि उनकी पतनी बहुत स्ट्रॉंग है और जिस तरह उन्होंने हर चीज का सामना किया वो काभियत तारीफ है आगे वो लिखते हैं वो साहस का दूसरा नाम है उनके प्यार का नाम है नोनी जानकारी के मुताब एक नबजोद कौर लंबे टाइम से कैंसर से जूज रही है अक्सर नबजोद सिंग सिद्धून की पतनी के साथ सोशल मीडिया पर फोटोज को शेयर करते रहते हैं पतनी की बीमारी के चलते उन्होंने लोग सभास से भी दूरी बनाई हुई है बताया जा रहा है कि नबजोद कौर की अब तक 6 कीमो थेरपी हो चुकी है सोशल मीडिया पर सिद्धू अक्सर नबजोद के साथ काफी सारी फोटोज शेयर करते रहते हैं और फैंस को उनकी हेल्थ अपडेट भी बताते रहते हैं बता दें कि नबजोद सिद्धू ने सिर्फ 20 साल की और में क्रिकेट मैच खेला था लेकिन जिस तरह फैंस ने नबजोद की पत्नी का ये प्यारा सा फोटो देखा फैंस लगातार प्रात्ता कर रहे हैं कि उनकी पत्नी जल्दी ठीक हो जाए आपके कहना चाहते हैं इन फोटोज को देखकर कॉमे प्राइब आपके कहना चाहते हैं